हेलो एब्रिवन डिस इस पूरु जोन्त्रिया आज हम सरकारु वारी पट्टा साउथ इंडियन मूबी है महिज बावू की इस मूबी का पूरा डिस्क्राइब करेंगे कि इस मूबी में फर्स्ट सीन से लेके लाट्स तक क्या-क्या होता है ठीक है तो चलिए तानी सुरू कर जाता है कि प्लीज आप हमें कुछ टाइम और दे दीजिए जिससे कि हम आपका लॉन चुका सकें लेकिन बैंक वाले के लिए डिनाई कर देते हैं कि नहीं तुम्हें और एक्स्टा टाइम नहीं मिलेगा और तुम जो है अपना घर बार कुछ भी वेचो लेकिन हमें हमारा पैसा हमें बापस चाहिए दोनों बाप बेटे घर आ जाते हैं और साम को पती पतनी दोनों इस तरह में सोच रहे होते हैं कि यार क्या किया जाए कैसे लौन चुकाया जाए तो दोनों सला मश्वारा करते हैं और दोनों जो है वो फासी के फंदे से लटक जाते हैं और लड गर की निलामी के लिए बैंक ओफिशल्स और करमचारी कोड के करमचारी आ जाते हैं और गर की निलामी की प्रक्रिया जो है वो सुरू कर देते हैं और उन्हें गर से बाहर जाना पड़ता है और वो लोग वहां से अपने एक अंकल की साथ वहां से चला जाता है अंकल सहर में आके उस लड़के का दाखिला एक हुष्टल में करा देता है जहां उसकी अच्छे से पढ़ाई हो सके और जो है अच्छा बविश राप्त कर सके वो लड़का जो होता है वो एक रुपे का जो सिक्का होता है वो अपनी गर्दन पर टेंडू बन बा लेता है उसे और फिर यह पाद जूए खेलते हुए दिखायँ गया है महीज बाबु इसमें एक लॉण देने वाली कंपणी चलाते है 2007 कीष्टी शूरेस के पास पैसे मलब हर जाने के करन्न वो किया करती है और महीज बाबु को अपनी बातों में फसाने की खोसिस करती है जिससे कि उससे पैसे सके बनके एकदम अच्छी डिसेंट बनके महिस बाबु के पास आती है लॉन लेने के लिए कि मुझे पैसों की बहुत ज़्यादा जरुत है तो आप मुझे लॉन दे दीजी और महिस बाबु जो है वो अपना परसनल तरीके से उसको लॉन दे देता है पैसे देने के बाद जब क बगल में जो है रोग लेता है तो उसको भी दिखाई दे जाता है कि जो है यह इसका पीछा कर रहा है अगले सीन में महिस बाबु कीर्थी सुरेश को मैसेज करता है तो अधर से जो है कीर्थी सुरेश का भी रिपलाई आता है तो महिस बाबु खुस हो जाता है और मन दी मन उसके ख्वाबा में खोता रहता है उसके बाद उन दोनों का मिलना जुला चलता रहता है और वो कीरती सुरेश जो है मैस बाबु से पैसे एड़ती रहती है एक दिन मैस बाबु को पता चल जाता है कि ये कोई सिती साथी सती सावित्री औरत नहीं है बलकि ये तो बहुत बिगड़ी हुई लड़की है जो की जुवे खेलती है मलब लॉन लेती है जुवे खेलती है और मेरे बरुसे का फैदा उटा रही है अगले सीन में मैस बाबु और किस ओर जो है वो उस लड़की से पैसा लेने के लिए चल देते है महिज वावू किस होर से बोलता है कि मुझे नहीं पता है इस लड़की से पैसे लो अभी कि अभी और हमें यहां से निकलना है हमें इसे कोई बात नहीं करनी और ना इसके बारे मिलकुल भी कुछ हमें सोचना है तो किस ओर उस लड़की से बूलता है कि हमारे पैसे बापस करो और चलो यहां से निकलो और अभी कि अभी मैं पैसे चाहिए बापस हमें नहीं पता कुछ भी लड़की का दिमाग खराब हो जाता है के यार क्या क्या चाए और यह कहां बसट फैल गई ऐसा क्या हो गया कि इन्हें सब कुछ पता चल गया नहीं कुछ भी नहीं पता चलना चाहिए था तो तबी क्या होता है कि बहुत ज़ादा बात बिगड़ जाती है तो कीर्टी सुरेज जो है वो किसूर में थपड मार देती है महीज का दिमाग खराब हो जाता है और महीज बाबु जो है लड़की में चबा के थपड देते हैं खीच के बुरी तरह लड़की दम लालताती हो जाती है तो वो अपने बाप को फॉन करती है तो पता चलता है कि बाप उसका बहुत रसूपदार है, बहुत जदा पैसे बालो और पहुंचा हुआ आदमी है, तो दो मिलिट में वहाँ पुलिस बेज देता है वहाँ पर यूएस में, और उनके अरेश्ट होने की नौबात हो जाती है, लेकिन वहाँ से चले जाते हैं, त लेकिन कोई भी कारवाई किये विना, आगे कोई सीन ने होता है, और वो जो है अपनी अपनी लाइफ जीने लग जाते है, तो यूएस पलिस कर गया रही थी वहाँ, उसके बाद अगला सीन होता है, कि महेज वावो मियामी इंटरनेशनल एरपोर्ट जो है, वहाँ पर चले बने और वो इंडिया के लिए निकल जाता है, जब वो एरपोर्ट पर बैठा हुआ होता है, अपनी फ्लैट का बीट कर रहा होता है, तो वहाँ एक औरत को देखता है, जो बहुत ज़्यादा परिशान थी, एक आदमी भी वहाँ उससे कुछ दमगी बगर देखे गया था, और वो और जो है, बहुत ज़्यादा परिशान लग रही थी, उसके बाद आगे का सीन दिखाते हैं, कि महिजग बापु जो है, वो इंडिया मा चुके हैं, और उन्हें टेक्सी ड्राइवर जो है, वो लेने आया हुआ है, तो वो टेक्सी ड्राइवर जो है, उनसे पूछ जट में तो फिर मेरा ही घर आएगा पचास सो रुपे में तो महिजवा बोलते कि कोई नहीं चलेगा तुमारा गर और वो उसे अपने घर ले जाता है उसके घर के पास में उसे वह अंकल मिलते हैं जिनोंने बच्पन में उसका साथ दिया उसे होस्टल मैडविशन कराया उसक के बाद अगले शीन में महिज बावु जो है कीरती सुरेश के पिता से मिलने जाते हैं और उसे बोलते हैं कि आपके बीटी ने मेरे से 10,000 डॉलर जो है यूएस में लिये थे तो आप मुझे वह वापस कर दीजी और मुझे यूएस से वापस जाना है यूएस वापस जाना तो कीरती सुरेश के पिता बोलते हैं कि तुम 10,000 डॉलर के लिए यहां पर आयो तो मैं जबाव बोलते हैं कि अगर मेरा 1 रुपय भी होता तू भी मैं नहीं छोड़ता ये तो 10,000 डॉलर की बात है तो आप मुझे वह 10,000 डॉलर रुपय दे दीजी और मैं यहां से चला ज जा सकते हैं इस वाद का तुम ध्यान रखो तो महीज बावु का दिमाग खराब हो जाता है लेकिन वह कुछ नहीं कहता फिर भी तो उसे गार्ट के तुरू बाहर फिकवा दिया जाता है कि चल गार्ट उसे बोलते हैं कि चलो बाहर निकलो यहां से और गार्ट उसे बाहर फैंक देते हैं लेकिन महीज बावु बोलते हैं कि जब तक आप मेरा पैसा नहीं दोगे तब तक मैं आपको रोज परिशन करता रहूंगा अगले दिन महीज बावु कीर्थी सुरेश के पिता को रोड पर रोग लेते हैं और उनसे बोलते हैं कि सर मेरा पैसा दीजिए ले तो इतना ज़्याद गुस्य माजाता है कि तुम्हें पैसा नहीं जिन्दा नहीं छुड़ूंगा चब कुछ हो जाए अगले सीन में बाहर उसके आंटी बाहर वीट कर रही होती हैं क्योंकि उसके पती खाना लेके नहीं गए होते हैं तो महेज बाबु बोलता है कि आप मुझे दे दीजिए मैं अंकल को खाना पहुचा देता हूँ जब महेज बाबु अंकल को खाना पहुचाने जाते हैं तो देखते हैं को शिक्योटी गाड का काम कर रहे हैं तो बोलते हैं कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं आपको पैंसल भी मिल अगले सीन में किर्थिश सुरец के पिता ने न से महिज बाबु को मारने के लिए उपर जाल फैकते हैं जब महिज बाबु जाल में फस जाता है तो उसके बाद पिटा ही वगरा शुरु करना श्टार्ट कर देते हैं लेकिन जैसा कि आप सब को पता ही है कि साउथ इंडियन फिल्म है तो हीरो तो पिटने से रहा तो महीज बाबो उनकी जम कर पिटाई करते हैं जाल में से बाहर निकलाते हैं उनकी नाबों को पलट देते हैं और इतनी बुरी तरह पिटाई कर देते हैं कि सब की हड़ी पस लेग कर देते हैं और जो इनमें main villain होता है जिसने main शुपारी लिव योती कि उसकी बुरी हालत कर देते हैं, मतलब जितना कहाजाए उतना कम, इतनी बुरी हालत हो जाती है, और जब उसको मार पीट के एकदम भिहोस कर देते हैं, या फिर मार देते हैं, उसके बाद कीरती सुरेश के पिता का फोन आता है, तो महिज बाबु फोन उटाते हैं, तो चु कारी मचलिया खतम हो गई कि वाद अगले शीन में महेजवावों मीडिया के सामने चले जाते हैं और सबसे बोलते हैं कि केर्थी सुरेश के पिता जो है उन्होंने मेरा दस हजार डॉलर रुपया दार लिया मेरे से और मेरे पैसों को बापस नहीं कर रहे हैं और मैंने बहुत सारी कोशे से की उनसे वापस करवाने के लेकिन वापस नहीं कर रहे हैं तो किर्पया करके आप मेरी मदद कीजिए कि मेरे पैसे वापस कर दें